आइए साथियों, माही जी के ट्रिक में आपका स्वागत है। देखते हैं भारतीय कृषि उत्तर प्रदेश पुलिस का जीके का टॉपिक है और यहाँ से क्वेश्चन फिक्स है कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन तो देखने को मिलेगा ही मिलेगा। एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, हर शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो छोड़ना नहीं है, ध्यान से पढ़िए, बहुत सिंपल है। थोड़ा सा वीडियो लंबा बनेगा भाई, ठीक है। थोड़ा सा क्या है कि छोटा वीडियो नहीं बनाना है, क्योंकि आपके एग्जाम में है दस शिफ्ट। कितना है? दस शिफ्ट में आपका एग्जाम होगा, तो दस शिफ्ट है, तो दस शिफ्ट में क्वेश्चन लाना मजाक बात नहीं है कि छोटा मोटा ऊपर से उठा लेगा। ठीक है, तो खोदना पड़ेगा उसको क्वेश्चन को, तो थोड़ा सा डिटेल से पढ़ना पड़ेगा, थोड़ा सा लेवल को। ठीक है, तो आइए देखते हैं सबसे पहले भारतीय कृषि में कृषि की अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में क्या होता है। तीन क्षेत्र हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र किसे बोलते हैं? देखिए, जो कि प्राकृतिक से संसाधन उत्पादन से प्राप्त होता है उसे बोलते हैं प्राथमिक क्षेत्र। जैसे कृषि करना, पशुपालन करना, मत्स्य पालन और गेहूं उत्पादन, जैसे धान उत्पादन, कपास उत्पादन। ठीक है, तो ये सब प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। द्वितीय क्षेत्र क्या होता है? कच्चे माल के रूप में प्रयोग करना, जैसे भवन निर्माण, सड़क निर्माण, पुल निर्माण, बी निर्माण। क्वेश्चन पूछेगा कि बी निर्माण क्या होता है, इसमें से बी निर्माण क्या है, तो चीनी। जैसे कपड़ा, जैसे गन्ना से क्या बन जाता है? चीनी बन जाता है। ठीक है, कपड़ा मतलब रेशम से क्या बन जाता है? कपड़ा। इसका मतलब बी निर्माण हो रहा है। ठीक है, तो ये अपने आप में भी एक क्वेश्चन है। आगे है तृतीय उद्योग क्या होता है? जो सेवा वाले उद्योग होते हैं उसे बोलते हैं तृतीयक उद्योग। जैसे परिवहन हो गया, बैंकिंग हो गया, शिक्षा हो गया, बीमा हो गया, संचार हो गया। तो ये सब चीजें जो है आपके कृषि के क्षेत्र हैं। ठीक है, आगे इधर है कि भारत में लगभग पचपन परसेंटेज जो जनसंख्या है वो कृषि पर निर्भर है। कितना है? पचपन परसेंटेज। क्वेश्चन पूछता है तो कितना आएगा? पचपन परसेंटेज जो है ये आपकी कृषि पर आधारित है। ठीक है, तृतीय क्षेत्र में क्या था? सेवा, बैंकिंग, अस्पताल, शिक्षा, रेलवे, ये भी था। ठीक है, वो कोई दिक्कत नहीं है, बता दिए हैं। आइए, कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो मेहरगढ़। कहाँ से? मेहरगढ़ आपके पाकिस्तान में पड़ता है, वहीं से मिला है। ठीक है, तो मेहरगढ़, किसी की मेहर होगी भैया, खा के फेंक दी होगी, तो वहीं से मिला है मेहरगढ़ से। आगे है, मानव ने सर्वप्रथम जौ की खेती को अपनाया था। सबसे पहले प्रयोग किसने किया है? जौ का किया है मानव ने। ठीक है, जौ का रोटी खाओगे तो थोड़ा सा आदमी तगड़ा हो जाता है, ठीक है। ये सब बॉडी फोडी बन जाएगी, जौ की खेती करके खाए होंगे सब पहले भैया, ठीक है। धान गेहूं नहीं होता था बाबू। आगे है, धान की खेती का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो कोलडिहवा प्रयागराज। क्या है? धान की खेती कोलडिहवा से मिला है, कोलडिहवा, ठीक है। कोलडिहवा कोनो डी है, डी है, डी उसी पर मिला है, कोलडिहवा प्रयागराज। यूपी पुलिस के लिए क्वेश्चन आया हुआ है और आता रहता है। आगे है साथियों चकबंदी। क्या होता है? जोत के आकार को छोटे-छोटे हिस्सों को एकत्रित करना। जैसे मान लीजिए आपका कोई खेत है, यहाँ पर कोई खेत है, कोई यहाँ पर खेत है, कोई यहाँ पर खेत है, तो इनको उठा के एक जगह ला देता है, उसी को बोलते हैं चकबंदी। क्या बोलते हैं? चकबंदी बोलते हैं। उत्तर प्रदेश में चकबंदी कब आई थी बता सकते हो? बताओ भैया, कमेंट में इसका जवाब देना कि उत्तर प्रदेश में चकबंदी कब आई थी। तो चौ से चकबंदी, चौ से चौवन, उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में आई थी, ठीक है। आगे है भूदान आंदोलन 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन में होता है। कौन सा आंदोलन? भूदान आंदोलन। विनोबा भावे से संबंधित है भूदान आंदोलन। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। किससे? भूदान आंदोलन से संबंधित नेता कौन थे? विनोबा भावे। विनोबा भावे जो कि 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, 18 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है, याद रहेगा। अब बही परियोजना, बही, ठीक है, तो बही, तो बही मने बानवे, उन्नीस सौ बानवे में स्टार्ट हुआ था, शुरुआत हुई थी उत्तर प्रदेश की बही परियोजना, ठीक है। तो बही मने बानवे, और चकबंदी चौ से चकबंदी चौ से चौवन, ठीक है, याद कर सकते हैं। बही परियोजना क्या है? बही परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछता है। तो बही मने बानवे, आराम से इसको याद कर सकते हैं। चौ से चकबंदी, चौ से चौवन में, ठीक है। आगे है चिपको आंदोलन, किससे संबंधित है? तो पर्यावरण से, ठीक है। पेड़ों की कटाई होती थी तो उस समय सबसे अधिक जो है स्त्रियां और पुरुष दोनों ने भाग लिया था इस आंदोलन में। सबसे अधिक स्त्रियां यहाँ पर भाग ली थी। वो पेड़ों की कटाई रोकने के लिए पेड़ों से क्या होती थी? चिपक जाती थी। इसका नेतृत्व किसने किया था? तो सुंदरलाल बहुगुणा ने, ठीक है, सुंदरलाल बहुगुणा ने किया था भैया। सुंदरलाल कहाँ पर हुआ था? तो उत्तराखंड में, जो कि आपके चमोली जिला से संबंधित है। कब हुआ था? 1970 में, ठीक है। थोड़ा सा लिखे सही से नहीं है, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। 1970 उत्तराखंड चमोली जिला, सुंदरलाल बहुगुणा से संबंधित है। पेड़ों की कटाई रोकने के लिए चिपक गए से सब लोग पेड़ से। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए आगे देखते हैं एफसीआई, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय खाद्य निगम, क्या बोलते हैं इसे? भारतीय खाद्य निगम। इसकी स्थापना होती है 14 जनवरी 1965 में। ठीक है, तो पैसा से क्या मिलता है भैया? पैसा बने पैसा, पैसा से मिलता है पैंसठ, पैसा से पैंसठ क्या मिलता है? खाद्य जो है पैसा से मिलता है। तो 1965 में इसकी शुरुआत होती है, 14 जनवरी 1965। इसका मुख्यालय आपके नई दिल्ली में है। कहाँ पर है? नई दिल्ली में है। 1965 में क्या होता है? कृषि कीमत आयोग का गठन होता है, जिसे बोलते हैं एपीसी। क्या बोलते हैं? एपीसी। बाद में इसका नाम बदलकर सीएसीपी बोल दिया गया, जिसे बोलते हैं 1985 में इसका नाम बदल दिया गया, जिसे बोलते हैं कृषि लागत और मूल्य आयोग। क्या बोलते हैं? सीएसीपी। ठीक है, सीएसीपी 1985 में हुआ था। ठीक है, तो इसका नाम बदलकर, ठीक है बाबू, आगे है एमएसपी क्या होता है? ठीक है, जिसे बोलते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य। क्या बोलते हैं? न्यूनतम समर्थन मूल्य। इसको लागू जारी करता है आपका कृषि लागत मूल्य आयोग। ठीक है, एमएसपी इसको लागू करता है, जारी करता है भारत। ठीक है, ये जो है इस पे कितनी फसल है? तो 23 फसल हैं। कितनी फसल हैं? 23 फसल हैं। इसका सिफारिश करता है, सिफारिश कौन करता है? तो किसान और परिवार कल्याण मंत्री। ठीक है, ये इसके अधीन कार्य करता है, किसान परिवार कल्याण मंत्री के अधीन भी यह कार्य करता है। तो आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, क्या है न्यूनतम समर्थन मूल्य? कितनी फसल है? 23 फसल है। सिफारिश करता है कृषि लागत और मूल्य आयोग। ठीक है, जारी करता है एमएसपी कृषि लागत मूल्य आयोग। ठीक है, यही जारी भी करता है। ठीक है, और ये किसके अधीन कार्य करता है? तो किसान और परिवार कल्याण मंत्री के अधीन जो है यह कार्य करता है। अच्छा क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से। ठीक है, आइए आगे देखते हैं कृषि के विशेष प्रकार। यहाँ से क्वेश्चन 2024 में पूछा गया था। ठीक है, ठीक है बाबू, तो आइए देखते हैं क्या है बीटी कल्चर। तो बीटी कल्चर किससे संबंधित है? तो अंगूर उत्पादन से। तो अंगूर कैसा होता है? बीट के आकार का होता है, छोटे छोटे बीटों में होता है ना भैया अंगूर। ठीक है, तो क्या है? अंगूर होता है बीट के आकार में, तो बीटी कल्चर अंगूर से संबंधित है। आगे है पीसी कल्चर। तो पीसी कल्चर मत्स्य पालन, मतलब मछली को खाना है बना के आपको, तो मछली में क्या डालते हैं? मसाला, मसाला पीस के डाला जाता है, तो मिसी पीसी कल्चर मत्स्य पालन। आगे है सेरीकल्चर रेशम। तो रेशम से क्या बनता है? साड़ी बनता है, साड़ी। ठीक है, तो साड़ी माने सेरीकल्चर आपका हो जाएगा रेशम उत्पादन से। आगे है हॉर्टिकल्चर, फलों के उत्पादन को बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। ठीक है, हॉर्टिकल्चर फलों के उत्पादन को बोलते हैं हॉर्टिकल्चर। नहीं, बागवानी, क्या बोलेगा क्वेश्चन? बागवानी, किससे है? बागवानी से संबंधित है आपका हॉर्टिकल्चर। तो हार्टी, हॉर्टी में जो हार्ट होता है वो कहाँ घूमता है? बागवानी, ठीक है, बागवान लगाता है, ठीक है। तो फलों का उत्पादन भी कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन में यही आपको दिखेगा बागवानी उत्पादन से, इसको नहीं मानेंगे, ठीक है। आगे है एपीकल्चर, ठीक है, तो मधुमक्खी पालन बोलते हैं एपीकल्चर। तो पी, तो पी माने मधुमक्खी के रस को पी, तो एपीकल्चर मधुमक्खी के पालन को बोला जाता है, ठीक है बाबू। फ्लोरिकल्चर फूलों, फूलों, फूलों के उत्पादन को, किसको? फूलों के उत्पादन को बोलते हैं फ्लोरिकल्चर, ठीक है, फ्लोरिकल्चर फूलों के उत्पादन को बोलते हैं। आगे है सिल्वीकल्चर, वनों में संरक्षण के संबंधित है सिल्वीकल्चर, ठीक है। वर्गीकल्चर किसे? केचुआ के पालन को बोलते हैं वर्गी, तो कई वर्गों में हमारा केचुआ होता है, ठीक है, तो वर्गीकल्चर केचुआ के पालन को बोलते हैं। पोमोलॉजी बोलते हैं फल विज्ञान हल्दी, ठीक है, तो पोमोकल्चर माने पोमो माने क्या हो गया? फल, ठीक है, फल, पोमो पपीता, ठीक है, पोमो माने पपीता, मतलब फल विज्ञान से संबंधित है। आगे है आलवी कल्चर, आलवी कल्चर जैतून से संबंधित है, आलवी कल्चर, ठीक है, आलवी कल्चर जैतून से संबंधित है। अब देखते हैं साथियों खेती के प्रकार। पहला है उत्तर पूर्व में क्या होता है? झूम खेती। क्या है? झूम खेती। झूम खेती क्या होती है भैया? खेत को, जंगल को काटते हैं, वहां खेती करते हैं पांच साल दस साल, फिर वहां छोड़ के दूसरे जगह चले जाते हैं, तो झूम खेती, झूम झूम के खेती होती है। आगे है कर्तन दहन प्रणाली और बूस फलो कृषि, ठीक है, ये पूर्वी क्षेत्र में होती है। मध्य प्रदेश में क्या होता है? दहिया कृषि होती है। मणिपुर में पामलू होती है, ठीक है। आगे है पश्चिमी मिधर में कुमारी होती है, झारखंड में कुराग होता है, ठीक है, ये सब कृषियां होती हैं। आइए इधर देखते हैं रोपड़ खेती। रोपड़ खेती क्या होती है? बिक्री के नगद एक नगद फसल है। क्या है? या बिक्री की एक नगद फसल को बोलते हैं रोपड़ खेती, ठीक है, जिसे रोप के पैसा कमाया जाता है, इसे बोलते हैं नगद वाणिज्य खेती बोलते हैं भैया। इसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है? पैसा कमाने के लिए इसको बोया जाता है, इसी को बोलते हैं रोपड़ खेती। जैसे कौन कौन सी होती है? गन्ना होता है, चाय होता है, रबड़ होता है, कोका होता है, पटसन होता है, कपास होता है, ठीक है। तो इनका जो है कहवा होता है, ये सब रोपड़ खेती के अंतर्गत आते हैं। गन्ना, चाय, रबड़, कोका, पटसन, कपास, कहवा, ठीक है। तो पैसा कमाने के लिए बोई जाती है ये आपकी रोपड़ खेती, ठीक है, इसको रोपा जाता है, ठीक है, रोप देंगे तभी जम जाता है भैया, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे है रेचिंग कृषि। भेड़ बकरी को चराना जो है रेचिंग, ठीक है, मतलब आपके पर्यावरण क्षेत्र में जाइए, ठीक है, वहां पर वन वनस्पति के क्षेत्र पर जाकर भेड़ बकरी को चराना ही क्या बोलते हैं? रेचिंग कृषि बोलते हैं। कार्बनिक कृषि क्या होती है? उर्वरक और कीटनाशक का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। इसके जनक जो हैं अल्बर्ट हार्वर्ड थे। कौन थे? हार्वर्ड थे, ठीक है, अल्बर्ट हार्वर्ड थे।
आगे है जैविक कृषि, प्रथम राज्य जो है जैविक कृषि में कौन सा है? तो सिक्किम। कौन सा है? सिक्किम है, यही क्वेश्चन पूछेगा। आगे है ऑर्गेनिक खेती, जैविक खेती को बोलते हैं ऑर्गेनिक खेती। प्रथम जिला बोलता है तो मकंदपुर गांव आता है उत्तराखंड का, ठीक है। ये प्रथम जिला बोलेगा तो मकंदपुर गांव होगा, ठीक है। यदि राज्य बोलेगा तो सिक्किम। आगे है साथियों इनाम योजना। इनाम योजना जो है 2016 में शुरू की गई है, कृषि और राष्ट्रीय बाजार से संबंधित है। किससे है? कृषि और राष्ट्रीय बाजार से संबंधित है। आगे है ई रकम, बता चुके हैं ई रकम इससे पहले, ठीक है, पढ़ाए थे वहां पर हम बताए थे वाणिज्य और कृषि में। ई रकम क्या है? 1 अगस्त 2017 में शुरू की गई थी। यह राष्ट्रीय किसान कृषि मंडी से संबंधित है, ठीक है। कृषि उत्पादन बेचने के लिए यह पोर्टल है जो कि डिजिटल के माध्यम से, ठीक है। तो ई रकम क्या है? एक तरह से डिजिटल जो है कृषि उत्पाद बेचने के लिए प्रयोग या पोर्टल है, इसे बोलते हैं ई रकम बोलते हैं। क्यों? प्रधानमंत्री कुसुम योजना, इसका जो संबंध किससे है? इसका संबंध जो है ऊर्जा सुरक्षा उत्थान से है, ऊर्जा सुरक्षा उत्थान से है। इसकी शुरुआत 2019 में हुई थी। आगे है राष्ट्रीय किसान नीति कब आई थी? 2007 में। कब? 2007 में। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है किसान नीति, ठीक है। तो किसान नीति थाला फॉर रीजन 2007 में आई थी। आगे है भारतीय प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना। प्रधानमंत्री सम्मान निधि योजना वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर किसान को क्या होता है? फायदा होता है। कई हजार रुपया का? 2000 रुपया का, ठीक है। इसकी जो है घोषणा जो है पीयूष गोयल जी ने किया था 1 फरवरी 2019 में, ठीक है। इसकी शुरुआत जो है मोदी जी ने किया है गोरखपुर से। यह वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट इसीलिए हो जाता है कि उत्तर प्रदेश की है। इसमें जो है 2000 रुपया दिया जाता है किसान, किसान को 2000 रुपया दिया जाता है, जो कि 3 किस्तों में मिलता है, मतलब साल भर में 6000 रुपया किसान को दिया जाता है इस योजना के तहत। तो बहुत अच्छी योजना है, ठीक है, सबका फायदा हो रहा है, बीड़ी सुरती सिगरेट का काम हो जा रहा है दादा लोग का, बुढ़ऊ लोग का, ठीक है, अच्छी योजना है। आगे है देखते हैं पौधे उगाए जाने वाले को क्या बोलते हैं। सबसे पहले जीरोफाइटा, क्या बोलते हैं? मरुस्थल में पाए जाने वाले पौधे को बोलते हैं जीरोफाइटा, ठीक है। जीरोफाइटा मतलब जीरो मतलब कोई वहां पर होता ही नहीं है, तो क्या है? मरुस्थल है, ठीक है। तो मरुस्थल वाले पौधे को बोलते हैं जीरोफाइटा। आगे है हाइड्रोफाइटा। हाइड्रो में क्या होता है? हाइड्रोजन मतलब जल, तो जल के ऊपरी सतह पर पाए जाने वाले पौधे को बोलते हैं हाइड्रोफाइटा, ठीक है। आगे है हाइग्रोफाइटा, लिखा है ग्रो, ठीक है, तो ग्रो में क्या होता है? आर्द्रता, ठीक है। यहाँ पर डंडा रहा है तो यहाँ पर भी डंडा रहा वाला आएगा, तो हाइग्रोफाइटा आर्द्रता वाले, अधिक आर्द्रता में उगने वाले पौधे को बोलते हैं हाइग्रोफाइटा। आगे है टोपोफाइटा।
उष्णकटिबंधीय पौधों को बोलते हैं टोपोफाइटा, मतलब टोपी लगाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर क्या है, उष्णकटिबंधीय है, उष्ण ज्यादा पड़ता है, ठीक है, गर्मी ज्यादा पड़ता है भैया, टोपी लगाओ, टोपोफाइटा। मेसोफाइटा, ठीक है, तो शीतोष्ण कटिबंधी को बोलते हैं टैगा क्षेत्रों में पाया जाता है, जिसे बोलते हैं मेसोफाइटा। क्या बोलते हैं? मेसो, ठीक है। मेसो आजकल एगो ऐप चलता है भैया, ठीक है, तो वहां पर सूल फाइटर कपड़ा मिल जाता है गरम गरम, ठीक है। तो शीतोष्ण कटिबंधीय टैगा क्षेत्रों में मेसोफाइटा, ठीक है, सिंपल है ना। आगे है भाई क्या है, क्रोफाइटा। क्रोफाइटा जो कि टुंडा क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे को बोलते हैं क्रोफाइटा, माने क्रो माने कौवा, टुंडा, ठीक है, याद कर लो। आगे है हेलोफाइटा, नमकीनी मिट्टी वाले क्षेत्रों में उगने वाले पौधे को बोलते हैं आपका हेलोफाइटा। हेलो कब आएंगे भैया, अपने किसी रिश्तेदार को कोई फोन करता है ना कि हेलो कब आएंगे, तो आता है तो क्या खाता है, नमकीन खाता है, ठीक है। तो नमकीन चाय लाएंगे तो नमकीन से हो गया, नमकीन मिट्टी में पड़ने वाले पौधे को क्या बोलते हैं, हेलोफाइटा बोलते हैं। आगे है लिथोफाइटा, चट्टान पर उगने वाले पौधों को बोलते हैं लिथोफाइटा, ठीक है। तो लिथो माने क्या है, लिथो, लिथो, ठीक। तो चट्टान होता है तो उस पर आदमी कुछ लिख देता है, अपने मैडम का नाम लिख देता है, अपनी बाबू सोना का नाम कहाँ पर लिखता है, इस चट्टान पर लिखता है, ठीक है। तो लिथोफाइटा चट्टानों पर उगने वाले पौधे को बोलते हैं। आगे है पायरोफाइटा, ठीक है, अग्नि प्रतिरोधी वनस्पति बोलते हैं पायरोफाइटा, ठीक है। तो पाई, ठीक है, तो पाई से क्या नापते हैं, ताप मापते हैं, ठीक है, तो कर सकते हैं, तो अग्नि प्रतिरोधी वनस्पति, ठीक है, सिंपल है। आगे है फ्लोरिकल्चर, सिल्वीकल्चर बता भी दिए हैं तो। आगे है साथियों भारत में सिंचाई के तरीके। सर्वाधिक संचित राज्य क्षेत्र कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक संचित राज्य मतलब सिंचाई वाला राज्य मतलब सबसे अधिक कहाँ पर होता है, उत्तर प्रदेश में। सर्वाधिक संचित राज्य क्षेत्रफल प्रतिशत के आधार पर कहाँ पर होता है, पंजाब में। भारत में सर्वाधिक सिंचाई किससे होती है, तो ट्यूबवेल से होती है। किससे होती है, ट्यूबवेल से। दूसरा स्थान पर क्या है, कुआं है। क्या है, कुआं। पहले स्थान पर ट्यूबवेल, दूसरे स्थान पर कुआं, ठीक है। नलकूप एवं नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहाँ पर होती है, यूपी में होती है, ठीक है। नलकूप द्वारा सबसे अधिक सिंचाई उत्तर प्रदेश में, पूरे राज्य के हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है, इसके हिसाब से नलकूप द्वारा, ठीक है, और नहरों द्वारा। आगे है तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई कहाँ पर होती है, तो तमिलनाडु में। कहाँ पर, तमिलनाडु में। क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। तो सबसे अधिक पहले स्थान पर क्या है, ट्यूबवेल से होती है, दूसरे स्थान पर क्या है, कुआं से होती है, ठीक है।
ये आगे देखते हैं, प्रमुख फसल कौन कौन सी हैं, ध्यान दीजिए। सबसे पहले क्या है, रबी फसल। क्या बोलते हैं, रबी फसल, ठीक है। तो इसकी बुआई जो है अक्टूबर नवंबर में होती है, ठीक है। अक्टूबर कब आता है, थोड़ा सा ध्यान दो, जब दिवाली समय आते हैं उसी समय अक्टूबर होता है, तो उसी समय ना बोते हैं गेहूं वहूं, तो वही है आपका रबी फसल, ठीक है। तो इसकी बुआई अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर, सिंपल है, याद कर सकते हो। अब है इसकी कटाई। कटाई होती है मार्च अप्रैल में, ठीक है। मतलब जब गर्मी स्टार्ट होने वाली रहती है उस समय इसकी कटाई स्टार्ट हो जाती है मार्च अप्रैल में, ठीक है। तो आप सिंपल है, याद कर लेंगे, पकड़ भी लेंगे भैया, बहुत आसान है, ठीक है। आप देखे भी होंगे। प्रमुख फसल कौन कौन सी हैं, गेहूं है, चना है, मटर है, आलू है, मसूर है, अलसी है, तंबाकू है, तंबाकू, तंबाकू, ठीक है, वही बात है। तो क्या है, ये रबी फसलें हैं। क्या है, रबी फसलें हैं। क्वेश्चन पूछेगा। आगे है खरीफ फसल। खरीफ फसल की बुवाई जो है जून जुलाई में होती है, अभी स्टार्ट हो गया है खरीफ फसल, ठीक है, इसे बोलते हैं खरीफ फसल। और कटाई होती है अक्टूबर नवंबर में, ठीक है। याद करना है क्या क्या है, धान है, मक्का है, बाजरा है, मूंगफली है, जार है, गन्ना है, कमाल है, ठीक है। तो ये सब जो है प्रमुख फसल जो है खरीफ फसल होती है, खरीफ फसल। आगे है साथियों जायद फसल, जिसका बुआई होता है मार्च अप्रैल में, ठीक है। गेहूं काट के आलू खन के आदमी ये सब बो देता है। अपने यहाँ जब आलू हो जाता है ना तो उसमें ही सब ये सब आदमी बोता है जायद फसल, जैसे तरबूजा, ककड़ी, खीरा, लौकी, ठीक है, नेनुआ, ये सब बोता है भाई, ठीक है। तो इस समय मार्च अप्रैल में बुआई होती है और जून के जुलाई में कटाई हो जाती है। कटाई होने के बाद धान की रोपाई होती है, तो जून जुलाई में इसकी क्या होती है, कटाई होती है। ये जो है ग्रीष्म ऋतु की फसलें हैं, मतलब गर्मी में होने वाली फसलें, ठीक है। जानते भी होंगे गर्मी में कर तरबूजा खीरा, तो गर्मी में तरबूजा ककड़ी खीरा सब खाते भी होंगे, देखे भी होंगे। यूपी में कम समय में उगाई जाने वाली सबसे फसल जो है मूंग है। सबसे कम समय में होती है मूंग, मात्र दो महीना में फसल हो जाती है भैया, ठीक है। मूंग की फसल दो महीने के अंदर हो जाती है। कृषि से संबंधित क्रांतियां, सबसे पहले क्रांति है हरित क्रांति। हरित क्रांति की शुरुआत 1960-70 के दशक शुरुआत हुई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य जो है अधिक उपज देने वाली खाद्य फसलों। इसके जनक कौन थे? नॉर्मन बोरलाग विश्व में, जबकि भारत में थे एम एस स्वामीनाथन। कौन थे? एम एस स्वामीनाथन। सबसे अधिक फायदा गेहूं को हुआ था, ठीक है। किसको? गेहूं को।
तो नॉर्मल बोरलांग और स्वामीनाथन याद रहेगा। ये भारत में स्वामीनाथन, विश्व में बोरलांग, ठीक है, बोरलांग याद भी होगा, बोर को लांग, ठीक है। आगे है, आगे है साथियों श्वेत क्रांति। श्वेत क्रांति का मुख्य उद्देश्य जो है दूध उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। तो श्वेत रंग का दूध होता है तो दूध उत्पादन से संबंधित है। इसकी शुरुआत जो है सत्तर में हुई थी। कब हुई थी? सत्तर में। दूध जो है सत्तर लीटर पियो, ठीक है, सत्तर में। इसके जनक जो है वर्गीज कुरियन थे। कौन है? वर्गीज कुरियन, ठीक है। तो वर्गीज अच्छा करियन हो जाएगा दूध पिएगा आदमी तो, तो वर्गीज कुरियन थोड़ा सा करिया तो भले होगा आदमी दूध पी पी के, लेकिन तगड़ा होगा, ठीक है। देखे होंगे जितने अहिर हैं सब दूध पीते हैं भैया। आगे देखते हैं कृषि से संबंधित क्रांतियां, जैसे रजत क्रांति किससे संबंधित है? अंडा से, अंडा रजत। आगे है पीली क्रांति, तिलहन से, पीला तिलहन होता है। लाल क्रांति टमाटर होता है, टमाटर और मांस से संबंधित है, इंपॉर्टेंट है। कृष्ण क्रांति पेट्रोल से संबंधित है। अमृत क्रांति नदी जोड़ो परियोजना से संबंधित है। बहुत तरह की क्रांतियां हैं, हम क्रांतियों से संबंधित वीडियो बना भी चुके हैं इससे पहले। आगे है बादामी क्रांति मसाला उत्पादन से संबंधित है। भूरी क्रांति उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। आगे है सुनहरी क्रांति किसे? फल से संबंधित है। सिल्वर फाइबर क्रांति कपास से संबंधित है। आगे है गोल्डन फाइबर क्रांति जूट से संबंधित है। तो सिल्वर रंग का होता है कपास क्या, ठीक है, और जूट जो है हल्का सा देखते होंगे पीला पीला होता है, तो गोल्डन रंग का होता है, ठीक है। बोरा बनता है, खदियावा बोरा, ठीक है, देखे होंगे, तो जूट से संबंधित है गोल्डन क्रांति। कुछ समितियां हैं, पहला है अशोक दलाई समिति, 2022 में आई थी, ठीक है। इन्होंने कहा था कि 2022 तक किसानों की आय दुगुनी हो जाएगी। किसने कहा है? किस समिति ने? तो आपका है अशोक दलाई समिति। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। 2022 में किसानों की आय दुगुनी हुई क्या? हुई क्या भाई? हो गई होगी भैया, ठीक है। पहले गेहूं दस रुपया था, अब बीस रुपया हो गया है, ठीक है, हो गई होगी। आगे है स्वामीनाथ समिति। क्या है स्वामीनाथन समिति, जो कि रबी फसल से संबंधित है, 2021-22 के संबंधित है। यह एमएसपी, एमएसपी में वृद्धि दी थी, ठीक है, इन्होंने एमएसपी में वृद्धि देने का काम किया था। आगे है उत्तर प्रदेश की फसलें। क्या है? सबसे पहले गेहूं। गेहूं जो है यूपी में कितने स्थान पर होता है? तो 24 परसेंटेज पर। गेहूं का सर्वमुख उत्पादन जो है उत्तर प्रदेश में होता है, प्रमुख खाद्यान्न फसल है यह। वर्षा इसके लिए गेहूं के लिए कितना चाहिए? 50 से 75 सेंटीमीटर। क्वेश्चन पूछेगा, अच्छा क्वेश्चन है, पूछता है भैया। सर्वाधिक गेहूं उत्तर प्रदेश में कहाँ होता है? तो गोरखपुर में। क्षेत्र पूछेगा तो गंगा और घाघर दोआब में होता है। प्रति हेक्टेयर में बोलता है भारत में तो पंजाब राज्य प्रथम स्थान पर पंजाब राज्य है आपका गेहूं उत्पादन में। आगे है साथियों चावल। क्या है चावल? उत्तर प्रदेश में 18 परसेंटेज क्षेत्र में, यूपी के लिए बता रहे हैं केवल, उत्तर प्रदेश में 18 परसेंट।
परसेंटेज क्षेत्र में चावल होता है। वर्षा के लिए चाहिए 75 से 125 सेंटीमीटर बाबू, ठीक है, 125 सेंटीमीटर वर्षा चाहिए, 75 से 125। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तापमान चाहिए 20 से 27 सेंटीमीटर सेल्सियस, ठीक है। आगे है तराई क्षेत्रों और पूर्वी क्षेत्रों में चावल होता है। भारत में सर्वाधिक खेती चावल की कहाँ पर होती है? तो अच्छा, भारत में सर्वाधिक खेती चावल की होती है, सबसे अधिक खेती चावल की होती है। प्रथम स्थान कौन है आपका? पश्चिम बंगाल है, ठीक है। आगे देखते हैं जीआई टैग किसको किसको क्या मिला है। काला नमक चावल बोलेगा तो सिद्धार्थ नगर, मतलब सिद्धार्थ जी जो थे काला नमक वाला चावल खाते थे, तो काला चावल, ठीक है, तो काला नमक और चावल साथ में खाते थे कौन जी? सिद्धार्थ जी। तो कह सकते हैं सिद्धार्थ नगर में काला चावल नमक को क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। आगे है आदम चीनी चावल, क्या है? आदम चीनी चावल चंदौली, ठीक है, तो आदम आदमी चलता रहता है तो चंदौली, ठीक है, तो आदम चीनी चावल चंदौली को मिला है। आगे है काला जीरा चावल उड़ीसा राज्य को मिला है, किसको? उड़ीसा राज्य को मिला है, ठीक है। काला जीरा, जीरा खाओगे तो उड़ जाओगे। आगे है नगरी दोबारा चावल छत्तीसगढ़ को, ठीक है, ये सब जीआई टैग है चावल के, ठीक है भैया। आगे है गन्ना, ये जो है चिकनी मिट्टी में होता है, इसको तापमान चाहिए 20 से 26 सेल्सियस के आसपास हो तो हो जाएगा। वर्षा इसको चाहिए 100 से 200 सेंटीमीटर, ठीक है, इसका वर्षा नापा जाता है भैया। बारिश एगो डिब्बा रख देते हैं, मान लो यहाँ पर बरसात हो रही है, ठीक है, एगो यहाँ पर बाल्टी रख दिया जाता है नापने वाला, कितना बारिश हो रही है उसके हिसाब से देख लेते हैं सब लोग। गन्ना जो है उत्तर प्रदेश के तेरह परसेंटेज भाग पर होता है। प्रथम स्थान गन्ना में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान है। सर्वाधिक जो है नकदी फसल है, ठीक है, सबसे अधिक नकदी फसल कौन सा है? गन्ना है, पैसा कमाने वाला फसल, ठीक है। प्रति हेक्टेयर के आधार पर गन्ना प्रथम स्थान आपका तमिलनाडु का है। किसका है? तमिलनाडु का है। आगे है चना। चना भैया, चना जो है 30 से 35 सेंटीमीटर वर्षा होती है, वहां पर इसकी आवश्यकता होती है तो हो जाएगा चना। ताप चाहिए 15 से 25 सेल्सियस। प्रथम स्थान उत्तर प्रदेश में प्रथम स्थान कौन है आपका? बांदा जिला, ठीक है। तो बांदा माने बादाम, बादाम चने के आकार का है, मतलब गरीब के लिए बादाम चने जैसा है। क्षेत्र बोलेगा तो बुंदेलखंड में सबसे अधिक चना होता है। सोयाबीन पूरे देश बोलेगा तो आपका एमपी हो जाएगा। सोयाबीन सबसे अधिक क्षेत्र बोलेगा तो आपका बुंदेलखंड, राज्य बोलेगा तो आपका एमपी, ठीक है, एमपी। तो यहाँ पर ऐसा चना होता है, ठीक है भैया। तो यूपी जीके में कृषि के से संबंधित कुछ चीजें हैं, ये आपको बता दिए हैं।
अब एक चीज बचा है इसमें, एक चीज बताइए क्या बचा है, कौन चीज सबसे अधिक कहाँ पर होती है? चना हो गया, दाल हो गया, गेहूं हो गया, देश में पूछता है, कभी-कभी भारतों में पूछता है। तो इस पर भी वीडियो चाहिए तो कमेंट करिएगा, इस पर हम वीडियो बना भी सकते हैं, लेकिन आजकल तो इस वीडियो में भी देता है भाई, वहाँ से भी पढ़ सकते हो, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। कृषि का ये चैप्टर था उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद।